जम्मू के पास पहाडों से घिरा हुआ एछ चोटा सा गाउं था वहाँ मोहन नाम का एक किसान रहता था घर में उसकी बीवी और दो बेटिया थी मोहन फसले बेच कर दो पहर को घर जाता था और उसकी दोनों बेटिया उसके पास आकर कहती थी पापा पापा आप हमारे लिए क्या लाए हो चॉकलेट लाए हो ना नहीं बेटी बस एक कद्दू लाया हूँ कद्दू कद्दू से क्या होगा हमें तो चॉकलेट काना है चौकलेट से पेट थोड़ी भरेगा बेटी आज चावल के साथ कद्दू की सबजी खाएंगे नहीं, मुझे कद्दू की सबजी नहीं खानी ये बोल कर दोनों बच्ची चली गए माल्ती ने मोहन से कहा बच्ची है न, धीरे-धीरे समझ जाएंगी मैं इतना गरीब की हो मालती मैं अपनी बेटियों को दो चाकलेट भी नहीं लाके दे सकता मैं कितना बुरा बाप हो ना नहीं जी, आप बहुत अच्छे पिता हो देखना, वैशनो माता हमारी सारी परिशानी दूर कर देंगी जहे वैशनो देवी की मोहन नहाद होकर वैशनो देवी की पूजा में बैठ गया माते, आपको तो सब कुछ पता ही है यह गरीबी जाती ही नहीं है बस मेरी दो बेटियों को मैं जिंदगी भर खुस देखना चाहता हूं आसरवाद दीजिये देवी मा जाए वैशनो देवी की एसे ही उसके जिंदगी बीत रही थी लेकिन एक दिन गाओं के बाहर एक सूपरमार्केट खुल किया सभी गाओं वाले गाओं का बाजार छोड़कर सूपरमार्केट में ही अनाज खरीदने के लिए जाने लगे और मोहन के गाओं के बागी सभी किसान अपना अनाज उसी सूपर मार्केट में बेचने लगे लेकिन मोहन ने ऐसा नहीं किया अरे भाई क्यों बेच रहे हो उन लालची लोगों को अनाज है अरे अच्छा खासा पैसा मिल ला है मोहन भाई अरे तुम भी बेचो और धेर सारा मुनाफा कमाओ वो हमें बुद्धु बना रहे हैं भाई अभी वो हमसे महंगा अनाज खरीद के लोगों को सस्ते में बेच रहा है लेकिन जब सभी सूपर मार्केट ही जाने लगेंगे तब वो हमसे बहुत कम दाम में अनाज खरीदेंगे और हमें तब उन्हें ही बेचना पड़ेगा हैं वो क्यों क्योंकि तब लोग गाउं के बाजार में आना बंद कर देंगे तुम जो भी बोलो मोहन भाई तब का तब देखा जाएगा अभी फायदा हो रहा है क्यों ना बेचू वहां मोहन को जो बात समझ में आ गई वो बाकी किसान नहीं समझ पा रहे थे पापा आज आटा लाए हो ना नहीं बेटी आज नहीं ला पाया कल पक्का लाऊंगा मोहन पूजा में बैठ कर रोने लगा हे वैशनो माते ऐसा क्यों हो रहा है मेरे साथ मैंने कुछ गलत तो नहीं किया तो फिर क्यों मुझे और मेरे परिवार को भूखा रहना पड़ रहा है तब ही मोहन के घर के बाहर सुपर मार्केट का मालिक रमाकान सेट आए मोहन अरे ओ मोहन बाहर आ मोहन बाहर आया क्यों फाल तुमें रो रहा है एक तू ही है जो हमें अनाज नहीं बेच रहा है बाकी सब तो मजे कर रहा है हमसे दोस्ती करके आप दोस्त नहीं दुस्मन हो बहुत जल्दाप हमारे पेट पर लात मारोगे अच्छा तो तू हमें अनाज नहीं बेचेगा नहीं कभी नहीं ठीक है मैं भी देखता हूँ कि तू उस बाजार में कब तक अनाज बेज पाता है ये बोलकर रमा कांथ चला गया अगले दिन मोहन बाजार में अनाज लेकर गया एक दो लोगों ने आकर मिर्ची वगेरा खरी दी और भी सबजी लोना सहाब साग है टमाटर है ने ने हाँ माजी ताजा साग है लेकिन मेरे पास पैसे नहीं है बेटा मुझे तू मुफ्त में देगा क्या घर में खाने के लिए कुछ नहीं है साग उबाल कर खा लूँगी मुफ्त में? ठीक है ले जाइए माजी घुके पेट सोने का दुख मैं जानता हूँ ये लीजी मुफ्त ने उस बुढ़ी औरत को साग दिया तेरा बहुत बहुत शुक्रिया बेटा माता वैश नो तुझे बहुत सारी धन दौलत दे ये बोलकर वो बुढ़ी चली गए और वो हर रोज मोहन के पास आने लगी इस तरह एक महिना बीद गया और एक दिन मोहन के पास एक अमी राद में आया मोहन अगले हफते मेरी बेटी की शादी है उसके लिए जो है मुझे बहुत सारी सबजियां चाहिए समझे करीब दो लाख रुपए की सबजियां दो लाख रुपए हो जाएगा मालिक लेकिन आप सूपर मार्केट से ना खरीद कर मेरे पास क्यों आये हो अरे सुना है सूपर मार्केट वाले सबजियों को ज्यादा दिन तक ताजा रखने के लिए दबाई मिला रहे हैं मुझे ताजी सबजियां चाहिए भई बोलो हो जाएगा न हाँ हाँ हो जाएगा हो जाएगा मोहन बहुत खुश हुआ बस एक हपते बाद मुझे बहुत सारा पैसा मिलेगा फिर मैं तुम लोगों के लिए चाकलेट लाऊंगा मोहन की बेटियां भी बहुत खुश हुई लेकिन ये बात रमाकांट सेट के कानों में पहुँच गए दो लाख का ओडर उस मोहन को मिल गए मुझे पहले से ही पता था कि वो हमारे लिए एक प्राबलम है अब समय आ गया है उसे रास्ते से हटाने का शादी वाले दिन दो लाख की सबजी मेरे सुपरमार्केट से ही खरीदी जाएगी रमाकांट ने एक गंदा प्लान बनाया शादी से एक दिन पहले पूरा खेट ताजी सबजियों से खेल उठा था और तभी रमाकांट वहाँ आया और पीछे से मोहन के सर पर मारा अब ठीक कर दोगे कैसे काहा ना तुझे चिंता करने की जरूरत नहीं है तुने मेरी मदद की थी अब मैं तेरी मदद करूँ की ये बोलकर वो बुड़ी और खेट में उतर गई और पूरी खेट में सबजियों के बीच फैलाने लगी उसके बाद पानी भी डाला मोहन घर चलाया अगले दिन सुबह सुबह वो अमीर आदमी पैसे लेकर चलाया उस आदमी को लेकर मोहन खेट में गया देखा सच में वहाँ सबजियां ही सबजियां है ताजी सबजियां देखकर उस अमीर आदमी ने मोहन को दो लाग के बदले धाई लाग रुपे दिये उस आदमी के जाने के बाद ही वहाँ वो बुड़ी औरत आ गई क्यों? कहा था ना? आप कोई साधारान इंसान नहीं हो, आप कौन हो? तभी वो बुड़ी औरत माता वैशनों में बदल गई और बोली वत्स, तुझसे मैं प्रसन्न हूँ, इसलिए मैंने तेरी मदद की तु चिंता मत कर वत्स, बुरी शक्तियों का नाश करना ही मेरा काम है बाजार में फिर से लोग आएंगे, तुझे कभी भी किसी भी चीज की कमी नहीं होगी, तथास तू माता वैशनों अद्रिश्य हो गई, अगले ही दिन खबर आई की सुपरमार्केट में आग लग गई है और सब कुछ जलकर राख हो गया है, गाउं के बाजार में फिर से लोग आने लगे, और माता वैशनों की क्रिपा से खुशी खुशी जीने लगा रोहित और मेखा की नई-नई शादी हुई थी, ये एक अरेंच मैरिज थी, इसलिए मेखा रोहित के बारे में बहुत कम जानती थी शादी के अगली सुबह मेखा मंदिर की आरती लेकर अपने साससुर और रोहित के पास गई जै माता दी, मम्मी जी ये आरती, जीती रहो बहू, पापा जी जै माता दी, सदा खुश रहो बेटा सुनिए, ये आरती तो लेते जाए मेखा मैं भगवान पर विश्वास नहीं रखता, ये आरती वगरा, आज के बाद मुझे मत देना, समझ गई रहने दे बहू, कोई फाइदा नहीं, रोहित भगवान को नहीं मानता, हम दोनों ही हैं जो घर में पूझा पाट करते हैं, वो बस पूझा में बैठ जाता है, लेकिन खुद पूझा नहीं करेगा अब क्या करू, मैं कैसे जाओंगी क्या हुआ बहू, तुम किस सोच में पढ़ गई, वो, मम्मी जी, मैंने मननत ली थी, कि शादी के बाद मैं वैशनो देवी की यात्रा पर जाओंगी, पर अब कैसे होगा, रोहित तो चिंता मत करो बहू, रोहित तुम्हारे साथ वैशनो देवी यात्रा पर जरूर जाएगा, वो खुद पूझा ना करे, पर उसने तुम से शादी की है, तो उसे एक पती की सारी जिम्मिदारियां निभानी होंगी मैं तुम दोनों की टिकट आज ही करवा देता हूँ अभी तुम यात्रा पर जाने की तैयारी करो, बाकि सब मुझ पर छोड़ दो थैंक यू ममी जी, थैंक यू पापा जी मेगा खुश हो जाती है और वैशनो देवी जाने की तैयारी करने लगती है रोहित का मन नहीं था कि वो वैशनो देवी यात्रा पर जाए पर मेगा और ममी पापा की कहने पर वो साथ जाने के लिए तैयार हो जाता है दोनों कट्रा पहुँचते हैं एक रूम लेकर वहाँ सामान रख कर वो यात्रा के लिए निकलते हैं आपको पता है रोहित मैं जब बहुत छोटी थी तो ममी पापा के साथ वैशनो देवी यात्रा पर आई थी और जब तुमसे मेरी शादी की बात चली तो मैंने माता रानी से कहा था कि आज जब मेरी शादी हो जाएगी तो मैं सबसे पहले आपके द्वार पर ही आऊँगी और देखो आज मेरी मननत पूरी हो गई मैं वैशनो देवी की यात्रा पर आ गई थैंक्यू रोहित हाँ आना तो थाई अब तुमसे शादी जो हुई है और कुछ भी कहो मेगा भगवान को नहीं मानता मुझे लगता नहीं कि भगवान है देखो हम दोनों बेकार में थके हुए यहाँ है इतनी लंबी चड़ाई करेंगे वो भी पैदल इससे तो अच्छा मैं तुम्हें कहीं अच्छे हिल स्टेशन पर ले चलता पता है मान कितना मज़ा आता क्या तुम बेकार में यहाँ थकने के लिए आ गई हो यार और साथ में मैं भी थक गया हूँ ना तुम्हें यहाँ का कुछ पता है ना मुझे रोहित मातारानी के होते हुए हम पर कोई संकट नहीं आएगा देखना हम आराम से अपनी यात्रा पूरी करेंगे हाँ हाँ देखा जाएगा अभी तो यात्रा शुरू यह देखते हैं रास्ते में क्या होता है चलो अब चलते हैं रोहित और मेगा वैश्णो देवी की चढ़ाई शुरू करते हैं रास्ते में थोड़ी थोड़ी जगह पर रुखते आराम करते वो दोनों आगे बढ़ते रहें मेगा जय मातादी जय मातादी बोलती जा रही थी रोहित कुछ मिंटो के लिए वहीं बैंच पर बैठ गया तभी बहुत सी भीड में लोग जय मातादी जय मातादी बोलते हुए आगे बढ़े मेखा ने सोचा रोहित साथ चलने लगा है वो भी आनंद के साथ उन लोगों के साथ जैकारा लगाते हुए आगे बढ़ने लगी रोहित को जब मेखा दिखाई नहीं दी तो वो घबरा गया मेखा कहा गई? मेखा? मेखा? कहीं आगे तो नहीं चली गई थोड़ा आगे जा कर देखता हूँ रोहित ने मेखा को बहुत ढूंडा पर मेखा उसे कहीं दिखाई नहीं थी तभी रोहित की नजर उस भीड पर जाती है जो थोड़ी देर पहले रास्ते से गुजरी थी रोहित उस भीड के पास जाता है और मेखा को भीड में ढूंडता है पर मेखा उस भीड में नहीं थी भाईया मेरी वाइफ आप लोगों के साथ ही आगे चल रही थी उसमें पीले रंका सूट पहना हुआ है आपने कहीं देखा है नहीं भाईया मैंने तो नहीं देखा भेंजी आपने पीले दंका सूट पहने और लाल चुन्नी ओड़े हुए मेरी वाइफ थी उसको कहीं देखा है वो भीड के साथ ही चल रही थी नहीं भाईया मैंने भी नहीं देखा रोहित की घबराहट बढ़ती जा रही थी मेगा उसे कहीं नहीं मिली बहुत देर तक वो आते जाते लोगों से पूछता रहा मेगा का फोन भी स्विच ओफ आ रहा था शाम होने को आ रही थी लोग चड़ाई चड़ रहे थे रोहित परिशान हो गया और उसकी आँखों से आँसू बहने लगे तब ही उसके ममी पापा का कॉल आ गया हलो रोहित बेटा क्या हुआ बहुत देर से फोन मिला रहे थे तुम फोन नहीं उठा रहे थे सब ठीक तो है ना बहु का फोन भी स्विच्च ओफ आ रहा है मा हाँ सब ठीक है वो तेरी आवाज से लग रहा है तु हमसे कुछ चुपा रहा है बता मेरे बेटे क्या हुआ तुझे मेरी कसम है रोहित बेटा बहु कहा है कुछ तो बताओ क्या बहु खो गई कहीं मिल नहीं रही मुझे फोन दो मेरा बच्चा वहाँ परिशान हो रहा है पता नहीं हमारी बहु कहां चली गई हलो रोहित बेटा चिंता मत कर सब ठीक हो जाएगा बहु मिल जाएगी तु मातारानी से विंती कर देखना मातारानी तेरी जरूर सुनेंगी हम भी यहां से प्रातना करेंगे तु उन पर विश्वास नहीं करता न पर एक बार मेरे कहने पर तु मातारानी से अपनी पत्नी के लिए विंती कर मेरे बच्चे देखना उनकी शक्ती से मेगा मिल जाएगी एक बार विश्वास कर हलो, हलो तभी फोन कट जाता है और काफी देर तक नेटवर्ट नहीं आते रोहित जो कभी भी भगवान पर विश्वास नहीं करता था वो हाथ जोड़कर मा वैश्णों को याद करता है रोहित्मा वैशनों से सच्चे मन से प्रार्थना करता है तब ही उसके मुबाइल पर एक नंबर से फोन आता है रोहित्द दौडता हुआ उस जगा पर पहुचता है जहां से उसे फोन आयए था रोहित्द देखता है मेगा वहाँ बेंच पर बैठी हुई है और दो व cod elect उसके पास खड़ी है रोहित! रोहित्? मेगा, तुम कहाँ चलि गई थी? मैंने तुम्हें बहुत ढूना घबरानी की कोई बात नहीं है इन्हें चक्कर आ गया था और ये बेहोश थी होश में आते ही हमने इनसे आपका नमबर लिया और अपने मुबाइल से आपको कॉल किया थैंक्यू मैम अब तुम ठीक होना मेगा अहां रोयत मैं ठीक हो पता नहीं चलते चलते मैंने पीछे मुड़ कर देखा तो तुम मुझे कहीं नजर नहीं आए मैं घबरा कर रोने लगी घबराट में मैं बेहोश हो गई मुझे पता ही नहीं चला फिर जब होश आये तो इन्होंने मुझे संभाला और मैंने इन्हें तुम्हारा नंबर बताया मातारानी के आशिरवाद से तुम मुझे मिल गए तुम ठीक कहे रही हो मेगा मातारानी के आशिरवाद से ही तुम भी मुझे मिली हो मैंने मा से प्रार्थना की थी कि तुम मुझे मिल जाओ और सचमुच उनके चमतकार से तुम मुझे मिल गई मिघा मैं विश्वास नहीं करता था मापर पर आज उनकी शक्ती को देख कर मैं उन पर विश्वास कर सकता हूँ वो बहुत दयालू है वो सबकी प्रार्थना सुनती है जै मातादी मातारानी के प्रती रोहित का विश्वास जाग गया था वो दोनों मिलकर भवन पर मातारानी के दर्शन करते हैं और खुशे-खुशे यात्रा पूरी करके घर लोटते हैं अपने बेटा बहु को सही सलामत घर वापस देख कर उनके माता-पिता भी बहुत खुश थे अब रोहित भी अपने परिवार के साथ साथ भगवान की पूजा करता भगवान के मंदर जाता अपने जीवन में आई इन खुशियों के लिए मेगा देवी मा को धन्यवाद कहती है